हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ श्वेता और Shweta's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी धुस्का, जो झारखंड का फेमस डिश है। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे चिकन, मटन या फिर आलू चना की ग्रेवी वाली सब्जी के साथ खा सकते हैं। एक बर्तन में मैं इस ग्लास से दो ग्लास चावल ली हूँ। ये idli राइस है, आप बॉयल्ड राइस यूज़ ना करें। इसी बर्तन में इसी ग्लास से एक ग्लास मैं चने का दाल ली हूँ और इसी में डाल देना है भिगोने के लिए। इसी ग्लास से हाफ ग्लास urad की दाल लेनी है। जिस ग्लास से चावल मेजरमेंट करते हैं उसी से आपको दाल भी मेजरमेंट करनी होती है। अब इससे डबल पानी डालकर इसे रात भर या फिर चार से पाँच घंटे के लिए भिगोने के लिए रख दें। पाँच घंटा हो गया है, चावल और दाल अच्छी तरह से फूल चुका है। दो तीन पानी से चावल और दाल को अच्छी तरह से धो लीजिए और पानी को अलग कर दीजिए। अब इसका बारीक पेस्ट बना लेना है। चावल दाल को चार से पाँच चम्मच मिक्सी जार में डालें और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका बारीक पेस्ट तैयार कर लें। जार में पहले पानी ऐड ना करें, वरना चावल अच्छे से पीस नहीं पाएगा, वो दरदरा रह जाएगा। एक बार पीसने के बाद उसके बाद जार का ढक्कन हटाकर थोड़ा सा पानी ऐड करके फिर से पीसें। देखिए ये पेस्ट बिल्कुल भी बारीक पीसी हूँ, ये दरदरा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अब बैटर को बड़े बर्तन में निकाल देंगे। अब दूसरा बैच भी इसी तरह बारीक पीस लेंगे। चावल दाल के साथ इसमें चार से पाँच हरी मिर्च और डेढ़ से दो इंच इतना अदरक पीस लीजिए, इससे स्वाद बढ़ जाता है। पूरा बैटर तैयार करने में मुझे इस ग्लास से वन एंड हाफ ग्लास पानी लगा है। हरी मिर्च और अदरक चावल दाल के साथ जो पीस कर रखें उसे भी इस बैटर के साथ मिक्स कर दें। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें और ढक कर दो से तीन घंटे के लिए रख दें। तीन घंटे के बाद मैंने ढक्कन हटाकर चेक किया, ये अच्छी तरह से फूल गया है।
Dhuska batter मैंने ज़्यादा ही बना लिया है, मुझे इतना अभी नहीं बनाना है, हाफ मैं अभी बनाऊंगी, हाफ मैं बाद में बनाऊंगी, इसीलिए इसे हाफ अलग बर्तन में निकाल लें और इसमें सारा मसाला ऐड करें। बचा हुआ बैटर को फ्रीज़ में रख दें। जिस बैटर से अभी धुस्का तैयार करना है उसमें हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गोटा जीरा, स्वाद अनुसार नमक, हाफ चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, एक चम्मच अजवाइन हाथों से क्रश करके डालें और वन पिंच हींग डालकर इस सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। खड़ा जीरा का टेस्ट धुस्का में बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए आप इसे ज़रूर डालें। और हल्दी कलर के लिए डालते हैं, इसे भी डालिए, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। मिक्स करने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही गाढ़ी लग रही है, इसलिए इसमें हाफ कप इतना पानी ऐड करूंगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। ज़्यादा पानी ऐड ना करें वरना ये पतला हो जाएगा। अगर पतला भी हो जाता है तो घबराएं ना, इसमें चावल का आटा ऐड करके आप इसकी कंसिस्टेंसी ठीक कर सकते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी इतनी ही होनी चाहिए। अब इसे फ्राई करेंगे, इसलिए एक बर्तन में तेल गर्म कर लें। थोड़ा-थोड़ा करके बैटर को तेल में डालें। एक डालने के बाद दो तीन सेकंड वेट करने के बाद दूसरा डालें, वरना ये चिपक जाएगा। कुछ सेकंड के बाद दूसरे बार भी दूसरे बैटर को तेल में डाल दीजिए। पहले जो डाले थे उसे पलट लीजिए। देखिए ये कितने अच्छी तरह से फूल गया है। इसी तरह पलट कर सभी को अच्छी तरह से फ्राई कर लें। देखिए धुस्का का कलर कितना अच्छा आया है और ये कितना अच्छा फूल गया है। ये गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। अब इसे बाहर निकाल लेंगे तेल से। इसे मीडियम से लो फ्लेम में ही फ्राई करें, वरना ये अंदर से कच्चा रह जाएगा और ऊपर से जल जाएगा। इसी तरह सारे बैटर से धुस्का बनाकर तैयार कर लें और अपनी फेवरेट सब्जी के साथ एंजॉय करें। Dhuska recipe कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.